मुर्दे के ऊपर से उतार कर बेच देते हैं मुझे कफन कहता है और कफन भी छीन लिया गया आखरियत में मुझे से मुर्दे का बदन कहता है कि कफन भी छी लिआ गएआ आकरियत में मुझसे और ये मुर्दे का बदन कहता है और शेर सुनियेगा लोगों के दिये दर्द को चुप चाप सेहता रहा हमेशा कि मुर्दे के ऊपर से उतार कर बेच देते हैं मुझे ये कफन कहता है और कफन भी छिल लिया गया आखरियत में मुझसे ये मुर्दे का बदन कहता है और लोगों के दिये दर्द को हमेशा चुपचाप सहता रहा मैं लोगों के दिये दर्द को हमेशा चुपचाप सहता रहा मैं कबी शौर नहीं मचाया यहां मुझे अमन कहता है और शेयर शुनेगा कि ताउम्र तनहा रहने की मुझे सजा हो गई अरे मोहबत कर बैठा वस यही खता हो गई मुखबत कर बैठा वस यही खता हो गई और उस शक्स को मैंने बहुत वफादार समझा था उस शक्स को मैंने बहुत वफादार समझा था अरे नजाने वो लड़की कैसे बेवफा हो गई और शेर सुनेगा कि अपने गुनाहों का मैं कफारा करके देखूंगा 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 इश्क में एक बार दुबारा करके देखूंगा और इस बार शायद मोहबत में बफा मिल जाए मुझको कल में एक शक्स को इशारा करके देखूंगा कल में एक शक्त को इशारा है और मेरा एक शेर एक गजाल चोटी सी कि ना कभी मेरे हक में फर्याद करने वाले जा खुश रहे मुझे बरवाद करने वाले और अच्छा ही है जो तू मुझे याद नहीं करता अच्छा ही है जो तू मुझे याद नहीं करता अरे बड़े रोते हैं मुझे याद करने वाले और शेर शुनेगा कि जनाब हकीकते जिन्दगी है जो बता रहा हूँ मैं बेग भाई कि जनाब हकीकते जिन्दगी है जो बता रहा हूँ मैं अरे बरबाद हो गए दूसरों को आवाद करने वाले बरबाद हो गए दूसरों को और ये आकरी शेर कि ये वक्त है करवट बदलता जरूर है अमन ये वक्त है करवट बदलता जरूर है अमन बड़े बेचैन रहते हैं दूसरों को नाशाद करने वाले बड़े बेचन रहते हैं दूसरों को नाशाद करने बाले और एक छोटा सा शिर की जो मुझे उस शक्त से निजात मिली है और बेवफा बेशरम मतलब परस्त कहते थे लोग तुझे बेवफा बेशरम मतलब परस्त कहते थे लोग तुझे अरे सच कहते थे तुझ में वो हर बात मिली है सच कहते थे और मेरे एक छोटी से गजल चंद लाइनों की छेर है कि जो पूरे नहीं होंगे वो ख्वाब लिये बैठे हो बेवेग भई, सचन भई कि जो पूरे नहीं होंगे वो ख्वाब लिये बैठे हो उसे रोशनी देने को हाथ में आफ्ताब लिये बैठे हो और माना तुम एहले जर्फ हो लोग यकी नहीं करेंगे ये क्यों मैं खाने में दूद का गिलास लिये बैठे हो ये क्यों मैं खाने में दूद का गिलास लिये बैठे हो और शेर ये है कि वो चला गया छोड़ कर यकी नहीं होता वो चला गया छोड़ कर मुझे यकी नहीं होता अब क्यों उसके छोड़ जाने का इस्तराब लिये बैठे हो और आखरी शेर है कि कल तो कहा था तुमने ये गमों में असर नहीं करती, तो कहा था तुमने ये गमों में असर नहीं करती, तो आज क्यों ये हाथ में शराब लिए बैठे हो, तो क्यों आज ये हाथ में शराब लिए बैठे हो, और मेरा एक आखरी शेर कि अपनों से बिछड कर कुछ नहीं होता गैरा शेर है कि अपनों से बिछड कर कुछ नहीं होता और गैरों से मिलकर कुछ नहीं होता और हमने उनको भी देखा है गैर के साथ बिस्तर में हमने उनको भी देखा है गैर के साथ बिस्तर में अरे जो कहते थे आबरू से बढ़कर कुछ नहीं होता जो क झाल झाल